नमस्कार दोस्तों दोस्तों Realme GT series India में लॉन्च हो चुका है और इसका जो प्राइसिंग है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। लेकिन अगर आप फ्लिपकार्ट के एप्लीकेशन पर देखिएगा तो आपको यहाँ पर पता ही चलेगा कि Realme GT smartphone का जो प्राइसिंग है वो थर्टी एट थाउजेंड है, जबकि आप चाहो तो इस फ़ोन को छब्बीस हज़ार सात सौ अंठानवे में बाई कर सकते हो। जबकि Realme GT Master Edition है, इसका प्राइसिंग ट्वेंटी एट थाउजेंड है, लेकिन जब आप चाहोगे तो इस फ़ोन को उन्नीस हज़ार सात सौ अंठानवे में बाई कर सकते हो। ये जो चीज़ें हैं वो कैसे होता है और कैसे आपको करना चाहिए, चलिए आज के वीडियो इसी पर हम बात करेंगे। तो आप वीडियो को LIKE करके चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरे एंड तक देखिए, तभी आपको यहाँ समझ में आने वाला है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों Realme GT series India में लॉन्च हो चुका है और Realme GT series के अंतर्गत दो फ़ोन देखने को मिलेगा। पहला Realme GT Master Edition है, दूसरा Realme GT है और दोनों का जो प्राइसिंग है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। Realme GT Master Edition में आपको स्नैपड्रैगन सेवन सेवन एट देखने को मिलता है, जबकि Realme GT में आपको स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट देखने को मिलता है। मैं आपको यहाँ पर स्पेसिफिकेशन बिल्कुल भी नहीं बताने वाला हूँ, मैं आपको यहाँ पर सिर्फ ये बताने वाला हूँ कि इसे आप फ्लिपकार्ट स्मार्ट अपग्रेड या फिर Realme smart upgrade पर इस फ़ोन को कैसे बाय कर सकते हो काफ़ी कम प्राइसिंग के साथ। तो अगर आप फ्लिपकार्ट का एप्लीकेशन खोलेगा तो आपको यहाँ पर पता ही चलेगा कि Realme GT series का जो एक्चुअल प्राइस है उससे आप काफ़ी कम में बाय कर सकते हो। मतलब Realme GT जो है इसका प्राइसिंग थर्टी एट थाउजेंड है, जबकि आप इस फ़ोन को छब्बीस हज़ार सात सौ अंठानवे में बाई कर सकते हो। जबकि Realme Master Edition है, इसका जो प्राइसिंग है वो ट्वेंटी एट थाउजेंड है, जबकि आप इस फ़ोन को उन्नीस हज़ार सात सौ अंठानवे में बाई कर सकते हो। तो ये जो पॉलिसीज़ होते हैं वो आपको फ्लिपकार्ट स्मार्ट अपग्रेड या फिर Realme smart upgrade के तहत दिया जाता है। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, चलिए इसी के बारे में बात करते हैं। दोस्तों Realme GT series के अंतर्गत जो दो फ़ोन है, दोनों फ़ोन के नीचे आपको यहाँ पर दिख रहा होगा फ्लिपकार्ट स्मार्ट अपग्रेड या फिर Realme Upgrade. इस पर अगर आप क्लिक करके नो मोर कीजिएगा, आपको यहाँ पर एक फैसिलिटीज़ देखने को मिलेगा, जिसके तहत आपको यहाँ पता ही चल रहा है कि आप इस फ़ोन को मात्र सेवेंटी परसेंट पैसा देकर इस फ़ोन को बाय कर सकते हो और बाकी रेस्ट अमाउंट आप अगले साल पे कर सकते हो, नहीं तो अगले साल आपको एक्सचेंज पर ये फ़ोन देना होगा। तो यहाँ पर आपको दो चीज़ें देखने को मिलता है। पहला जो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है फ्लिपकार्ट स्मार्ट अपग्रेड और दूसरा है Realme Upgrade. दोनों आपको सेम तरीके से वर्क करता है, लेकिन इसमें होता क्या है तो आप कोई भी फ़ोन को बाय कर सकते हो इसके तहत, लेकिन इसके लिए आपको जो है सेवेंटी परसेंट पैसा अभी पे करना होगा, बाकी पैसा आप अगले साल भी पे कर सकते हो। तो ये जो फीचर्स हैं ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है और ये सिर्फ अभी फ्लिपकार्ट ही प्रोवाइड करा रही है। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, जैसे कि आप यहाँ पर प्राइस का शेड्यूल देख सकते हो कि कैसे कैसे आपको क्या करना होता है। इसके बारे में आपको पहले भी बता रखा हूँ कि आपको यहाँ पर सिर्फ सेवेंटी परसेंट ही पैसा पे करना होगा, इसके तहत बाकी पैसा आप बाद में पे कर सकते हो। तो इसके लिए आपको फुल प्रोसेस कैसे करना होगा मैं आपको किसी अन्य फ़ोन पर करके दिखाता हूँ। इसके लिए सबसे पहले करना क्या होगा, तो मान लीजिए कि आपको Realme X seven Max five G phone buy करना है, ठीक है। इसको करना क्या है, तो सबसे पहले इस पर आपको क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर करना है बाय, ठीक है।
यहाँ पर आपको करना है बाय नाउ, और बाय नाउ करने के साथ आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा फ्लिपकार्ट स्मार्ट अपग्रेड प्लान, जिसका जो यहाँ पर प्राइस है वह इलेवन रुपीज़ है। इसको यहाँ पर ऐड करना है। ये ऐड करने के बाद करना है ऐड एंड कंटिन्यू। और यहाँ पर जो मैं आपको बता रहा हूँ सेम चीज़ आप अप्लाई कर सकते हो Realme GT series के जितने भी फ़ोन है सभी पे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से नीचे में शो कर जाएगा। मैंने जो फ्लिपकार्ट स्मार्ट अपग्रेड प्लान के तहत ऐड किया था इलेवन रुपीज़, जो कुछ इस तरीके से ऐड हो चुका है। और ये करने के बाद करना है कंटिन्यू, और कंटिन्यू करने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो पेमेंट का पेज आएगा उसमें आपको कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन कभी भी देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर आपको पेमेंट ही करना होगा, और पेमेंट कैसे करना है इसके बारे में हम जानते हैं, क्योंकि मैंने आपको यहाँ बताया है कि जो भी फ़ोन आप लीजिएगा फ्लिपकार्ट स्मार्ट अपग्रेड या फिर Realme Upgrade के तहत, उसमें सिर्फ आपको सेवेंटी परसेंट ही पैसा अभी पे करना है, बाकी पैसा आप अगले साल पे कर सकते हो। तो उसके लिए करना क्या होगा, तो मैंने आपको जो प्रीवियस स्टेप बताया उन सारे स्टेप को फॉलो कीजिए। अभी भी आपको यहाँ पर पच्चीस हज़ार दस रुपये दिख रहा है, जबकि ये फ़ोन जो है वो पच्चीस हज़ार का ही है। तो आपको यहाँ पर सेवेंटी परसेंट ही पैसा कैसे पे करना होगा इसके बारे में मैं अब आपको अब बता रहा हूँ, ठीक है। इसके लिए करना क्या होगा, तो उसके लिए आपको क्रेडिट कार्ड यूज़ करना होगा, और क्रेडिट कार्ड यूज़ करने पर ही आपको सेवेंटी परसेंट पैसा पे करने का ऑप्शन आएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको क्रेडिट कार्ड सेलेक्ट करना है, उसके बाद करना है कंटिन्यू, और कंटिन्यू की जगह तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से ऊपर में दिख जाएगा, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होगे कि बता रहा है कि आपको यहाँ पर पचहत्तर सौ रुपये लेस कर दिया जाएगा, वो इसलिए क्योंकि आपने यहाँ पर ऐड किया है फ्लिपकार्ट स्मार्ट अपग्रेड प्लान को। और ये जो ऑफर है कि आप सेवेंटी परसेंट ही पैसा पे करके उस फोन को बाय कर सकते हो, यह तभी वैलिड होगा जब आप क्रेडिट कार्ड या फिर बजाज फाइनेंस या फिर ईएमआई कार्ड का यूज़ करते हो। तो यहाँ पर जो आपको फ्लिपकार्ट के एप्लीकेशन में देखने को मिलता है कि किसी भी फ़ोन को काफ़ी कम प्राइसिंग में ले सकते हो Realme Upgrade या फिर कहे तो फ्लिपकार्ट अपग्रेड प्लान के तहत, उसमें आप तभी उस फ़ोन को काफ़ी कम प्राइसिंग में ले पाओगे जब आपके पास क्रेडिट कार्ड हो या फिर बजाज फाइनेंस का कार्ड हो। तो तो कुछ इस तरीके से अगर आप काफ़ी कम प्राइसिंग में, इवन अगर आप किसी फ़ोन को सेवेंटी परसेंट पैसा में बाय करना चाहते हो तो आप कुछ इस तरीके से यहाँ पर क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके आप यहाँ पर सेवेंटी परसेंट पैसा को पे कर सकते हो। तो सारा चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है, आप अपना क्रेडिट कार्ड का यहाँ पर यूज़ करके उस फोन को सेवेंटी परसेंट पैसा में बाय कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से वर्क करता है फ्लिपकार्ट स्मार्ट अपग्रेड प्लान या फिर कहे तो Realme स्मार्ट अपग्रेड प्लान। और जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर स्टेप बताया किसी ओल्ड फ़ोन को लेकर, सेम स्टेप को आप Realme GT series के फ़ोन पर ऐड करके उस फ़ोन को काफ़ी कम प्राइसिंग में या फिर कहे तो सेवेंटी परसेंट पैसा पे करके Realme GT series को बाय कर सकते हो कुछ इस तरीके से। तो बस आज के इस वीडियो में यही बताया था। उम्मीद करता हूँ आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा। इसके बावजूद भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हो। धन्यवाद।